नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। मैं Sunil Goswami, EDU TERIA current affair magazine practice test number twenty three आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अभी तक हम ट्वेंटी टू टेस्ट हैं वो कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं या पीडीएफ्स आपने नहीं डाउनलोड किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वो सारे आप डाउनलोड कर सकते हैं। कुछ स्टूडेंट्स के जो कमेंट रहता है कि सर वीडियो क्लियर नहीं दिखा रहा दिखाई दे रहा है, तो आप अपने मोबाइल की सेटिंग जो आप वीडियोस देख रहे हैं तो कॉर्नर पे आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से अपनी क्वालिटी चेंज कर लें। वीडियो है वो 720 एचडी में ही अपलोड होता है, तो आप एचडी में ही देखें, बिल्कुल क्लियर दिखाई देगा। और मैं वीडियो को जूम करके बिल्कुल अच्छे से दिखाता हूँ, ठीक है। तो जो प्रैक्टिस सेट, इसके अंदर टोटल 25 सेट हैं। कितने सेट हैं? 25, जिसमें एक में 50, टोटल 1250 क्वेश्चन है। मोस्टली आपका CURRENT AFFAIRS है ये जो है इसके अंदर कवर हो जाएगा। क्लियर है? लगभग 10 महीने का CURRENT AFFAIRS इसमें आपको जो है कवर होगा। ये मैगजीन आप फ्लिपकार्ट, अमेजन, अमेजन से भी आप इसको मंगवा सकते हैं। क्लियर है? तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए हम स्टार्ट कर देते हैं practice test number 23। First question है, भारत का पहला ट्रांस, ट्रांसशिपमेंट हब किस बंदरगाह पर विकसित किया जाएगा? तो ये कहाँ पर विकसित किया जाएगा? कोचीन के अंदर। कहाँ पर है? कोचीन, केरला के अंदर जो है ये विकसित किया जाएगा। केरला की बात आ गई अब यहाँ पे, तो केरला की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो सीएम है वो कौन है? पिनरई विजयन है। मैंने आपको पहले भी बताया था एक बार। केरला कब बना था? 1956 के अंदर, 1 नवंबर 1956 को। और केरला के जो गवर्नर की बात करूँ तो आरिफ मोहम्मद खान है। कौन है? आरिफ मोहम्मद खान, ठीक है। तो ये भी आप याद रख लेना, साथ साथ में ये आप नोट करते जाना। आगे बढ़ते हैं, भारत का पहला राज्य जिसने प्राकृतिक तरीके से खेती करने का निर्णय लिया है, प्राकृतिक तरीके से जो खेती करने का निर्णय लिया है वो लिया है हिमाचल प्रदेश ने। किसने लिया है? हिमाचल प्रदेश। ए राइट होगा। अब बात करें हिमाचल प्रदेश भी जो है 1956 में ही बना, 1 नवंबर 1956 को ही। इसकी बात करें तो यहाँ पर जो सीएम है वो जयराम ठाकुर हैं। क्या नाम है? जयराम ठाकुर, बीजेपी से हैं जयराम ठाकुर, बीजेपी के सीएम हैं यहाँ पे। और जो गवर्नर है वो बंडारू दत्तात्रेय, यहाँ क्या है? राज्यपाल है, बंडा, बंडारू दत्तात्रेय, ठीक है। तो ये भी आप साथ साथ इनको भी नोट कर सकते हैं। समझ आ गया आपको हिमाचल का। चलिए आगे बढ़ते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्तमान में भारत के किस अभ्यारण्य में सुनहरे बाघ मौजूद हैं? सुनहरे बाघ, बाघ जो हम बात करें जो हमारा राजकीय पशु भी है, क्या है? बाघ, ठीक है ना।
तो अब बात करें बाघ की, तो ये कहाँ पर, किस अभ्यारण्य में? काजीरंगा के अंदर। कौन से अभ्यारण्य के अंदर? काजीरंगा। अब कई बच्चों को ये नहीं पता होता काजीरंगा अभ्यारण्य कहाँ है, ये सिंपल पूछ लें तो ये असम के अंदर है या फिर असम बोलते हैं हम जिसे। इस अभ्यारण्य की जो शुरुआत है वो लगभग जो है 1908 से इसकी शुरुआत हुई है, 1908 से। ये अभ्यारण्य 430 वर्ग किलोमीटर एरिया के क्षेत्रफल में जो है एरिया के अंदर फैला हुआ है। अब कई बार एग्जाम में क्या पूछ लेते हैं कि जो काजीरंगा अभ्यारण्य है इसको यूनेस्को मतलब वर्ल्ड हेरिटेज की साइट में कब शामिल किया गया, तो आप याद रखेंगे 1985 के अंदर इसको जो है यूनेस्को में शामिल किया गया था, यूनेस्को द्वारा, ठीक है। तो समझ आ गया आपको ये क्वेश्चन भी अच्छे से, असम का समझ आ गया। चलिए, सर्बानंद सोनोवाल सीएम है और वहाँ पर, ठीक है, कहाँ पे जो है असम के अंदर सर्बानंद सोनोवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देश में इनोवेटर्स, इनोवेटर्स एवं स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए किस संस्थान द्वारा open challenge dare to dream launch किया गया है? तो ये डेयर टू ड्रीम की बात हो रही है, ये लॉन्च किसने किया है? डीआरडीओ ने लॉन्च किया है। किसने लॉन्च किया है? डीआरडीओ ने, defence research development organisation, defence research development organisation ने इसकी जो है शुरुआत की है। डीआरडीओ की बात करूं तो डीआरडीओ है कब बना था? 1958 के अंदर। कब बना था? 1958 में। और इसके जो चेयरमैन हैं डीआरडीओ के वो हैं जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी, ठीक है, जी सतीश रेड्डी हैं, सतीश रेड्डी, ठीक है। तो ये भी आप नोट कर लेना साथ में। अगला है वर्ष 2020 से पूर्व दूसरी शिक्षा नीति कब लाई गई? एजुकेशन पॉलिसी की बात करें 2020 के अंदर, ये इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है एजुकेशन पॉलिसी की हम बात करें तो। तो देखिए ये जो एजुकेशन पॉलिसी दूसरी पूछा है इसमें, अब मैं आपको पूरी बात बता देता हूँ। पहली जो एजुकेशन पॉलिसी आई थी वो 1968 के अंदर आई थी इंदिरा गांधी के टाइम में। दूसरी जो पॉलिसी आई वो 1986 में आई, वो राजीव गांधी के टाइम में आई थी। ये इंदिरा गांधी के टाइम, आई जी और आर जी से आप डिनोट कर लें इनको, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी। और जो 2020 वाली है वो किसके नाम से आई है? अभी मोदी के नाम से आई है, ठीक है, नरेंद्र मोदी के नाम से। तो तीन पॉलिसी मेन जो हैं इसके अंदर अहम रोल है। तो अब इस क्वेश्चन में हमारे से पूछा कि पूर्व 2020 से पूर्व दूसरी शिक्षा नीति कब आई थी, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? 1986, मतलब बी राइट हो जाएगा आपका। अब और बात बता दूं मैं आपको, अभी इस पॉलिसी के अंदर जो है थोड़ा चेंजिंग कर दिए गए हैं।
एक तो कहा है कि हम जो एजुकेशन के ऊपर जीडीपी का लगभग सिक्स परसेंट जो एक्सपेंड करेंगे, खर्च करेंगे इसके ऊपर, और जो ये नई शिक्षा नीति एजुकेशन पॉलिसी लेके आए 2020 वाली, इस पे पूछ लिया जाता है कि ये किसने रिकमेंड की, मतलब किस कमेटी ने, तो डॉक्टर के कस्तूरी रंगन जो कमेटी है कस्तूरी रंगन, उसने इसको जो है रिकमेंड किया है, ठीक है, कस्तूरी रंगन वाली। समझ आ गया आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का पहला गोल्ड प्लेटेड होटल किस देश में खोला गया है? तो ये जो है होटल है वो कहाँ पर खोला गया है? वियतनाम के अंदर। कहाँ पे? डी राइट होगा, वियतनाम के अंदर। और वियतनाम की आप कैपिटल याद रख सकते हैं, कैपिटल क्या है इसकी? हनोई है, हनोई इसकी कैपिटल है, एच आई है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। दक्षिणी, दक्षिण अमेरिका देश सूरीनाम के राष्ट्रपति के रूप में किस व्यक्ति को चुना गया है? तो दक्षिण अमेरिका में एक देश पड़ता है सूरीनाम, वहाँ के राष्ट्रपति अपॉइंट हुए, तो वो उनका नाम क्या है ये पूछा गया आपसे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो वो उनका नाम है चंद्रिका प्रसाद, सी इसमें राइट होगा। आगे बढ़ते हैं। किस पूर्व गवर्नर जनरल को हाल ही में पीसी महाल महालन बोल जो नो महा महालनोबिस पुरस्कार प्रदान किया गया है? उर्जित पटेल, रघुराम राजन, सी रंगाराजन या विमल जलान। पूर्व गवर्नर रहे हैं ये, तो ये किन को दिया गया है? सी रंगाराजन को, ठीक है, सी इसमें राइट होगा। पीसी महालनोबिस मॉडल आपने मॉडल या ये पुरस्कार है, ये मॉडल भी था, आपने सुना हो इसके बारे में, जब ये पंचवर्षीय योजना लेके आए थे तब इसको लागू किया गया था। तो सी रंगाराजन राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के लिए पुरस्कार राशि 7.5 लाख रुपए से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो पहले मिलते थे साढ़े सात लाख रुपए, अब जो है राशि इसमें बढ़ा दी गई है। क्या कर दिया? इस राशि को जो है अब बढ़ा दिया गया है। तो ये राशि कितनी कर दी गई है? तो इसमें 25 लाख रुपए कर दिए। अभी अभी कितना कर दिया है इसके अंदर? 25 लाख रुपए अब इसमें कर दिए हैं, ठीक है, राइट है। अब बात आती है कि ये अब की बार जो राजीव गांधी खेल रत्न, क्योंकि खेल के अंदर सबसे बड़ा पुरस्कार है राजीव गांधी खेल रत्न, तो अब की बार ये किस किस को मिला है? पांच खिलाड़ियों को दिया है। किस किस को मिला है? एक तो रोहित शर्मा को मिला है, क्रिकेटर जो हैं रोहित शर्मा। एक जो मंग जो मत्यप्पा थंगवेलु है उनको मिला है, एक मनिका बत्रा को मिला है, एक विनेश फोगाट और रानी रामपाल, दो हरियाणा से हैं, विनेश फोगाट और रानी रामपाल। इन पांचों को जो है 2020 के अंदर क्या मिला है? राजीव गांधी खेल रत्न दिया गया है। विराट कोहली को भी मिल चुका है, ठीक है, और इसके अंदर जो हॉकी के कप्तान कप्तान रहे हैं सरदारा सिंह, उनको भी मिला था। और चूरू से देवेंद्र झाझड़िया जो पैरा ओलंपिक जेवलिन थ्रो, उनको भी मिला था पीछे। तो बहुत सारे खिलाड़ियों को जो है मिलता रहता है ये। तो अब की बार पाँच को मिला है, मरियप्पन थंगावेलू, मनिका बत्रा, रोहित शर्मा, विनेश फोगाट और रानी रामपाल। ठीक है, अब कई बार एग्जामिनर क्या पूछता है कि राजीव गांधी जो खेल रत्न की हम बात करें तो इसकी शुरुआत है वो 1991 से हुई है। कब से हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे से। कितने लाख मिलते हैं अब? 25 लाख रुपए मिलते हैं। तो ये पूछ लेगा कि फर्स्ट विनर कौन था राजीव गांधी खेल रत्न, तो ये मिला था विश्वनाथ आनंद को, जो शतरंज के खिलाड़ी चेस के विश्वनाथ आनंद, उनको फर्स्ट विनर हैं वो इसके। आगे बढ़ते हैं, संघ लोक सेवा आयोग UPSC के बारे में आपने सुना होगा, union public service commission. UPSC की जो शुरुआत है हम बात करें तो वो 1 अक्टूबर 1926 से हुई है। इसमें अध्यक्ष पूछा है, हम बात करेंगे पहले, लेकिन पूरी बात हम बात करें तो इसकी जो 1 अक्टूबर 1926 की उसकी स्थापना हुई है। ठीक है, अब पूछा है कि इसके नए अध्यक्ष कौन है, तो ये है Pradeep Kumar Joshi. A is the right answer. Pradeep Kumar Joshi इसके जो है संघ लोक सेवा UPSC जो आईएएस का एग्जाम लेता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस क्रिकेटर को बीसीसीआई के पोली उमरीगर अवार्ड से सम्मानित किया गया है? बीसीसीआई की हम बात करें तो इसने जो पोली उमरी, उमरीगर अवार्ड से किसको सम्मानित किया है, क्वेश्चन नंबर 11 की बात कर रहे हैं हम। ठीक है, तो ये मिला है भारत के जो हैं फास्टर बॉलर हैं जसप्रीत बुमराह, उनको मिला है पोली उमरीगर अवार्ड। अब बात आती है बीसीसीआई की, तो बीसीसीआई की जो स्थापना है वो 1928 में हुई थी। कब हुई थी? 1928 के अंदर। समझ आ गया आपको? ठीक है, अब इसके जो हम बात करें बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं वो सौरव गांगुली हैं। बीसीसीआई के अध्यक्ष कौन है? प्रेसिडेंट कौन है? सौरव गांगुली हैं। और सेक्रेटरी की बात करें तो वो हैं जय शाह, अमित शाह के लड़के हैं जय शाह, वो इसमें सेक्रेटरी हैं। ठीक है, चलिए समझ आ गया आपको यहाँ तक। चलिए आगे बढ़ते हैं। सड़क परिवहन मंत्रालय की अधिसूचना के अनुसार हाल ही में किस राज्य व केंद्र शासित प्रदेश के वाहनों पर अब से उसके अंग्रेजी की शुरुआत के अक्षर एल ए वाला नया रजिस्ट्रेशन नंबर होगा? तो ये किसका होगा? जो नया रजिस्ट्रेशन नंबर होगा ये होगा लद्दाख का। कहाँ का होगा? लद्दाख। अभी आपको पता है कि जे एंड के से अलग होके जो है लद्दाख क्या बना है, जे एंड के को भी यूटी बना दिया और इसको भी यूटी बना दिया, तो इसलिए अभी 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। समझ आ गया आपको यहाँ तक? ठीक है, लद्दाख हो गया। चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़े हम क्वेश्चन को लेके। क्वेश्चन नंबर 13 है, 2020 में एससीओ एस सी ओ जो शंघाई वाला ऑर्गेनाइजेशन है, प्रमुखों की बैठक की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो 2020 में एससीओ के प्रमुख बैठक की मेज़बानी कौन सा देश करेगा, ये क्वेश्चन है। तो इसके अंदर हम बात करें क्वेश्चन नंबर थर्टीन की हम बात कर रहे हैं, तो इसमें कौन करेगा? भारत, ठीक है। थर्टीन का राइट आंसर क्या होगा? इंडिया। अब एससीओ का जो मुख्यालय हम एससीओ है जो मेन है वो बीजिंग चाइना के अंदर है। ये बना था 2001 के अंदर। कब बना था? 2001 के अंदर। और इसके सेक्रेटरी हैं व्लादिमीर नेरोवू, ठीक है, Vladimir, Vladimir V L A D, Vladimir, Vladimir Nerovo, ठीक है, ये इसके सेक्रेटरी हैं एससीओ के। ये चाइना बीजिंग के अंदर है। 2001 में ये बना था, ठीक है। किस राज्य की सरकार ने स्कूलों में प्रस्तावना पढ़ाना अनिवार्य कर दिया है? तो ये कहाँ की सरकार ने? महाराष्ट्र। उद्धव ठाकरे यहाँ पर सीएम है महाराष्ट्र, और भगत सिंह कोश्यारी यहाँ पे गवर्नर हैं। अगला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा आयोजित परीक्षा पे चर्चा 2020 कार्यक्रम का आयोजन किस शहर में किया गया था? तो इसका जो आयोजन है वो हुआ था नई दिल्ली के अंदर, ठीक है। सीएम दिल्ली के हो गए अरविंद केजरीवाल। आईजी नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो आईजी नोबेल पुरस्कार किसको मिला है? भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिला है। इससे पहले ये पुरस्कार है अटल बिहारी वाजपेयी को भी मिल चुका है। मतलब एक ये पॉपुलैरिटी के आधार पे या किस प्रकार से आप जो स्वास्थ्य के लिए, कोरोना के लिए क्या कुछ काम किया, किस प्रकार से आपका सिस्टम रहा, तो उसी आधार पे ये पॉपुलैरिटी के आधार पे देखते हुए दिया जाता है। तो ये भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को मिला है। समझ आ गया आपको यहाँ तक? कोई डाउट नहीं होगा यहाँ। चलिए आगे बढ़े हम, सिक्सटीन से के बाद हम सेवनटीन पे आते हैं। हिंदी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? साहित्य अकादमी पुरस्कार की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो जो है साहित्य अकादमी पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है, ये क्वेश्चन है हमारा। तो इसका राइट आंसर है नंद किशोर आचार्य, बी इसमें राइट होगा, नंद किशोर आचार्य। समझ आ गया आपको यहाँ तक? कोई डाउट नहीं होगा। आगे बढ़े। अगला है आईपीएल 2020 की नीलामी में किस विदेशी खिलाड़ी को सर्वाधिक रुपयों में खरीदा गया? तो किस खिलाड़ी को खरीदा गया था सर्वाधिक रुपए के अंदर आईपीएल की हम बात करें तो ये पैट कमिंस, जो पैट कमिंस बॉलर हैं, ठीक है, इनको जो है खरीदा गया सर्वाधिक। और वैसे भारतीय खिलाड़ियों में जो है विराट कोहली को खरीदा था।
ठीक है, अब आईपीएल की हम बात करें तो ये आपसे पूछ लेंगे कि आईपीएल का कौन सा सीज़न था, तो ये था तेरहवां सीज़न। कौन सा सीज़न था? आईपीएल तेरह। मुंबई ने जीता ये दिल्ली को हरा के, ठीक है, दिल्ली को हरा के किसने जीता? मुंबई ने इसको जीत लिया। पांचवीं बार जीता है मुंबई ने। पहला 2008 में हुआ था आईपीएल और वो राजस्थान रॉयल्स ने जीता था। जो विनर होता है, विनर टीम होती है, जैसे मुंबई अभी जीती है तो उसको 20 करोड़ रुपए मिलेंगे। उसके बाद सेकंड रनर अप को साढ़े बारह करोड़ रुपए मिलते हैं और जो मतलब क्वालिफाई जो सेमीफाइनल में खेलती हैं उनको एट पौने नौ करोड़, पौने नौ करोड़ मतलब eight point eight crore seventy five lakh रुपए मिलते हैं। ठीक है, ये छोटी सी बातें थी इनमें, तो हमने देख ली। आगे बढ़े, भारतीय नौसेना ने अपना पहला महानेवी कंटेक्ट 2020 अभियान कहाँ शुरू किया है? क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें तो राइट आंसर है मुंबई। मोक्ष कलश योजना 2020 किस राज्य सरकार ने शुरू की है? तो यह योजना राजस्थान ने शुरू की है। राजस्थान के सीएम है अशोक गहलोत। राज्यसभा द्वारा अगस्त 2019 में उपभोक्ता संरक्षण विधेयक 2019 को पारित किया गया। यह विधेयक किस उपभोक्ता विधेयक का स्थान लेगा? तो यह विधेयक है उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 का स्थान लेगा। बी इसमें राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 22, अनब्रेकेबल किसकी आत्मकथा है? बहुत बार एग्जाम में पूछा जा सकता है, लोगों की जबानों पे रटा पड़ा है क्योंकि एमसी मैरी कॉम के ऊपर है। अनब्रेकेबल किसकी आत्मकथा है? मैरी कॉम की। ठीक है, मैरी कॉम पे मूवी भी बनी थी। भारत का सबसे बड़ा कैंसर संस्थान राष्ट्रीय कैंसर संस्थान कहाँ खोला जा रहा है? तो ये जो संस्थान है वो झज्जर बाढ़सा के अंदर, हरियाणा के झज्जर के बाढ़सा के अंदर खोला जा रहा है। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस स्टेडियम का नाम बदलकर अरुण जेटली स्टेडियम रखा गया है? तो ये रिसेंटली जो चेंजिंग हुई है इनसे जुड़ा हुआ क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो फिरोज शाह कोटला का जो स्टेडियम है उसको जो है अभी बदल कर क्या कर दिया, अरुण जेटली के नाम पे रख दिया गया है। <coughs> अगला है इस्माइल उमर गुले, जिनके पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया, वह किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो वो जिबूती के राष्ट्रपति हैं। किसके? डी राइट होगा, जिबूती। क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ बढ़ते हैं। सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में सर्वाधिक नोटा का प्रयोग करने वाला राज्य कौन सा है? देखिए सत्रहवीं लोकसभा इलेक्शन हुए, दोबारा से प्रधानमंत्री के रूप में नरेंद्र मोदी चुन के आए। सत्रहवीं लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला हैं। कौन है? ओम बिरला कोटा से हैं। ये लोकसभा स्पीकर भी बोल देते हैं हम, ओम बिरला। ठीक है, जो नोटा का जो मतलब है किसी को भी नहीं, नोटा को जो वोट जो गिरे हैं वो सबसे ज़्यादा पूछा है कि किस स्टेट के अंदर हम बात करें तो वो बिहार के अंदर यूज़ हुआ है इसका, ठीक है। लोकसभा इलेक्शन की बात है ये। विश्व इस्पात संघ वर्ल्ड स्टील एसोसिएशन की जानकारी 2019 की रिपोर्ट के अनुसार कच्चे इस्पात उत्पाद में भारत का स्थान क्या है? तो भारत का ऊपर से कौन सा स्थान है? सेकंड पोजीशन है, ऊपर से दूसरा स्थान है। हाल ही में भारत का पहला समुद्री संग्रहालय कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो भारत का पहला समुद्री संग्रहालय लोथल, लोथल कहाँ पड़ता है? गुजरात। लोथल सिंधु घाटी सभ्यता टाइम में भी बंदरगाह होता था, गुजरात के अंदर है लोथल। हाल ही में किस राज्य सरकार ने जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया है? जन सूचना पोर्टल है वो राजस्थान सरकार ने लॉन्च किया है, ठीक है। हाल ही में राष्ट्रीय रेडियो और इलेक्ट्रॉनिक्स कंपनी में किस शहर के समुद्री संचार सेवा का शुभारंभ किया है? तो ये किया है मुंबई ने, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्पेन और किस देश की सरकारों के नेतृत्व में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने स्वच्छ वायु गठबंधन कार्यक्रम शुरू करने का फैसला किया है? तो स्पेन मैड्रिड कैपिटल है, तो यहाँ जो स्टार्ट किया गया है वो पेरू देश के साथ मिलके किया गया है। किसके साथ? पेरू का जो स्वच्छ वायु गठबंधन का शुरू का फैसला कहाँ से किया? पेरू से। समझ आ गया। Thirty one question number thirty two, NITI Aayog के अनुसार सतत विकास लक्ष्य को प्राप्त करने में कौन सा राज्य सबसे पीछे है? तो सबसे पीछे है बिहार, ठीक है। समझ आ गया आपको कौन सा है? बिहार है। चलिए आगे बढ़े, बिहार हो गया। हाल ही में किसके संरक्षण के प्रति जागरूकता के सर्जन हेतु सक्षम अभियान जनवरी फरवरी 2020 में चलाया गया? तो ये जो है ईंधन के लिए चलाया गया। किसके लिए? ए राइट होगा, ईंधन के लिए। भारत किस देश से हैमर नामक मिसाइल खरीद रहा है? तो भारत है वो फ्रांस से। किससे? फ्रांस से हैमर। और फ्रांस से ही अभी हमने राफेल लिए हैं, जिसकी दो स्क्वाड्रन जो हमें प्राप्त हो चुकी हैं। एक अम्बाड़ा हरियाणा में तैनात की गई और एक जो स्क्वाड है वह गुजरात के अंदर तैनात की गई है, ठीक है। गणतंत्र दिवस के अवसर पर महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन श्री आनंद महिंद्रा को किस पुरस्कार से सम्मानित किए गए हैं? बहुत ही पॉपुलर व्यक्ति हैं आनंद महिंद्रा, और इनको जो है पद्म भूषण से सम्मानित किया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ। क्लाइमेट रिस्क सूचकांक 2020 में भारत का रैंक। तो क्लाइमेट रिस्क सूचकांक में भारत का जो रैंक है वो है पांचवा। कौन सा है? पांचवा रैंक है। समझ आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं।
विश्व आर्थिक मंच की वार्षिक बैठक 2020 में भारतीय प्रतिनिधि मंडल का नेतृत्व किसने किया? तो इसके अंदर जो नेतृत्व है भारत का वो किसने किया? वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने। किस देश ने आईसीसी महिला चैंपियनशिप ट्रॉफी 2020 जीता है? तो महिला जो ट्रॉफी है आईसीसी की, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की हम बात करें तो वो जीती है ऑस्ट्रेलिया ने। किसने जीती है ये ट्रॉफी? किसने जीती है? ऑस्ट्रेलिया ने। अगला है, भारत ने वैश्विक संरक्षण सूची में किन दो प्रजातियों को शामिल करने का निर्णय लिया है? तो जो भारत ने जो निर्णय लिया है वो हाथी एवं गेंडा। कौन सी दो प्रजातियां? हाथी और गेंडा। ठीक है। नई दिल्ली में आयोजित हुनर हाट 2020 का विषय क्या है? तो इसका विषय है कौशल को काम। ठीक है, स्किल हो गया, कौशल को काम। पुरुष राष्ट्रीय स्नूकर चैंपियनशिप 2020 किसने जीता है? तो ये जीता है आदित्य मेहरा ने। बी राइट होगा। फरवरी 2020 में डीआरडीओ ने किस बैलिस्टिक मिसाइल को लॉन्च किया था? तो उस मिसाइल का जो नाम था, जो मिसाइल इन्होंने लॉन्च किया उसका नाम था परनास। ठीक है, परनास मिसाइल थी वो। 42 का राइट आंसर ए होगा। डीआरडीओ मैंने बताया था आपको, जो उन्नीस सौ अट्ठावन में बना और जिसके अध्यक्ष जी सतीश रेड्डी हैं। टेस्ट क्रिकेट में सबसे तेजी से सात हज़ार रन बनाए हुए दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बन गए हैं? तो ऐसा करने वाले स्टीव स्मिथ जो है दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। हाल ही में किस देश को विश्व धरोहर समिति का नया सदस्य चुना गया है? तो थाईलैंड को चुना गया है। किसको चुना गया? थाईलैंड। वाइट एलिफेंट भी मिलते हैं यहाँ पर थाईलैंड में। एक मास्क अनेक जिंदगी अभियान किस राज्य में शुरू किया गया है? तो ये मध्य प्रदेश के अंदर। शिवराज सिंह चौहान यहाँ पे सीएम है। चर्चा में रहा बराकाह परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस देश में स्थित है? तो ये परमाणु संयंत्र यूएई के अंदर है, यूनाइटेड अरब अमीरात के अंदर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी सेवन। इंदिरा रसोई योजना के तहत राजस्थान सरकार के कितने रुपए प्रति प्लेट पौष्टिक भोजन गरीबों को देने की घोषणा की है? तो आठ रुपये प्रति प्लेट देने की घोषणा की है। ऑनलाइन शिक्षा प्रदान करने के लिए ई ज्ञान मित्र मोबाइल ऐप किस केंद्र शासित प्रदेश द्वारा जारी किया गया है? तो ये ऐप है वो दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव द्वारा जारी किया गया है। यूटी है हमारे, इन्होंने जारी किया है। हाल ही में किन की मृत्यु कोरोना काल में हो गई है? तो इनमें से किन की मृत्यु हुई है? इन सभी की हुई है भाई। राजीव त्यागी जो राजनेता थे, राहत इंदौरी जो उर्दू के कवि थे और अमर सिंह जो राजनेता थे, इन सभी की हो गई है। किस राज्य ने एक विशिष्ट परिवार का पहचान पत्र को शुरू किया है? एक विशिष्ट परिवार पहचान पत्र की जो शुरुआत है वो हुई है हरियाणा से। हरियाणा के सीएम कौन है?
मनोहर लाल खट्टर हैं, डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला हैं, ठीक है। समझ आ गया आपको? चलिए, तो ये था हमारा सेट नंबर 23। अब सिर्फ दो टेस्ट जो है टेस्ट सीरीज है तो ये कंप्लीट हो जाएगा। तो वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स शेयर करें ताकि उनको इसका बेनिफिट हो सके, और कमेंट और लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.